नमस्कार सभी मीत्रों को स्वागत है हमारी यूटीब चैनल स्टोक मार्गेट में कर्ज में डूडी ये कमपनी बेच रही है अपना सिमेन कारोबार खरीतदारों के लिस्ट में अड़ानी का नाम सुन शेर उसला वीडियो स्टाट करने से पहले सभी मीत्रों को मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सबस्क्राबर दीजिए जाई प्रकास एसाशेट के सेरों में आज जबदेश तेजी रही कमपनी के सेर इंट्राडे टेट में 13% तक उचल कर 12.04 रुपे तक पहुँच गए कमपनी के सेरों में एते जी उसकबर के बाद आई है जिसमें वो अपने सीमेन कारोबार को बेचनी के बाद कर रही है ब्लूंबर की रिपोर्ट के अनुसा जाई प्रकास एसाशेट के सीमेन कारोबार को गोतो मोडा नहीं खरीच सकते है कमपनी ने कहा कि जई प्रकास असोशेट्स ने सेहर बाजार को दी जानकरी में कहा कमपनी के अपने काईज को काम करने के लिए नीदेशक मुंडल ने आज 10 अक्टूबर 2022 को हुई अपनी बेठक में और यह बातों के साथ-साथ अपनी कमपनी के महतोफों शिमेंट करोबार क सबर के बाज से स्टोक अपना बावन विक के आये 13 अपर 10 रुपे के करीब पोंच गया जैसे उसने 11 जनुरी 2022 को चुगा था स्टोक ने अपना बावन विक के निजले स्टर 7.01 रूपे से बहतर पतिसत रिकवर कर लिया जो 21 जून को हीट हुआ था पचास अरब रूपे की डिल हो सकते हैं सुतर के वाल से ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में बताया गया है कि इह डिल लगबग पचास अरब रूपे में हो सकते हैं ब्लूमबर्ग के रिपोर्ट के मुत्ता भी अदानी ग्रूप अब कर्ज में रुब्बे जैप्रकास पाउर वांचस लिमेटर के साथ उसकी सीमेट उनिट खरिदी के लिए बाचित कर रहा है तो आज के लिए इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिए और सबसे पर दिजिए जैए जैपरकास